नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे विशेष कार्यक्रम में, जहां हम लेकर आए हैं महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के सर्वेक्षण का विश्लेषण। आज हम जानेंगे कि जनता के मन में क्या चल रहा है, कौन सी पार्टी को मिल रही है बढ़त और किस मुद्दे पर मतदाता कर रहे हैं फैसला। नमस्कार, मैं संजू और आप देख रहे हैं विशेष चुनावी कवरेज। जैसा कि आप जानते हैं, महाराष्ट्र विधानसभा चुनावों का माहौल अब पूरी तरह गर्म हो चुका है। हर पार्टी अपनी ताकत झोंक रही है और जनता के सामने विभिन्न वादों का सिलसिला जारी है। आज के हमारे इस कार्यक्रम में हम लेकर आए हैं विशेष सर्वेक्षण का विश्लेषण, जिसमें जानने की कोशिश करेंगे कि महाराष्ट्र की जनता किस पार्टी को सत्ता में देखना चाहती है। हमारे पास है विभिन्न क्षेत्रों से जुटाए गए आंकड़े और हमारे विशेषज्ञों की राय। तो चलिए शुरुआत करते हैं। चुनावी मुद्दों की बात करें तो महाराष्ट्र में इस बार क्या प्रमुख मुद्दे हैं? क्या यह किसानों के मुद्दे हैं, बेरोजगारी का सवाल है, या फिर महंगाई ने जनता को परेशान कर रखा है? आइए हमारे सर्वे के नतीजों पर एक नज़र डालते हैं और जानते हैं कि जनता किन मुद्दों को सबसे अधिक अहमियत दे रही है। महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले की पांच विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को तीन से चार सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के नंदुरबार जिले की चार विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में दो से तीन सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को जीरो से एक सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के उस्मानाबाद जिले की चार विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में एक से दो सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग जिले की तीन विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में एक से दो सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को जीरो से एक सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीट में से 16 विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को 9 से 10 सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को चार से पांच सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के वर्धा जिले की चार विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन एनडीए को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के वाशिम जिले तीन विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में जीरो से एक सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग जिले की तीन विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में तीन से दो सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को तीन से दो सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के यवतमाल जिले की सात विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में तीन से चार सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को दो से तीन सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीट में से 30 विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति गठबंधन को 16 से 17 सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को 11 से 12 सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के अकोला जिले की पांच विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन को दो से तीन सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के अमरावती जिले की आठ विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में चार से चार सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को दो से तीन सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले की नौ विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में चार से पांच सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को तीन से चार सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के बीड जिले की छह विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में दो से तीन सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को दो से तीन सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से एक सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीट में से अट्ठावन विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति गठबंधन को 31 से 33 सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को 22 से 24 सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से एक सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के भंडारा जिले की तीन विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को जीरो से एक सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के बुल्हाना जिले की सात विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में चार से पांच सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए।
को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले की छह विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में तीन से चार सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के धुले जिले की पांच विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में दो से तीन सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीट में से उनासी विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति गठबंधन को 44 से 46 सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को 30 से 32 सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से एक सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के गढ़चिरौली जिले की तीन विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को दो से तीन सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के गोंदिया जिले की चार विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में एक से दो सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के हिंगोली जिले की तीन विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में एक से दो सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को जीरो से एक सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के जलगांव जिले की ग्यारह विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में नौ से ग्यारह सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीट में से 100 विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को उनसठ से बासठ सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को 35 से 38 सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के जलना जिले की पांच विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को एक से दो सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को दो से तीन सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के पालघर जिले की छह विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में एक से दो सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को चार से छह सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के परभनी जिले की चार विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में एक से दो सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को दो से तीन सीट जीतने को मिल सकती है।
निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के कोल्हापुर जिले की 10 विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में चार से छह सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को चार से पाँच सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की दो सौ अठासी विधानसभा सीट में से 125 विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति गठबंधन को उनहत्तर से बहत्तर सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को तिरपन से चौवन सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से एक सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के लातूर जिले की छह विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को तीन से चार सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के मुंबई शहर जिले की दस विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में चार से पांच सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को चार से छह सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के मुंबई जिले की 26 विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में 24 से 26 सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को पाँच से आठ सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के नागपुर जिले की 12 विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में चार से छह सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को छह से सात सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की दो सौ अठासी विधानसभा सीट में से एक सौ उनासी विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को 102 से 105 सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को 70 से बहत्तर सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के नांदेड़ जिले की नौ विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन को चार से पांच सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को तीन से चार सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से एक सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के नासिक जिले की पंद्रह विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में नौ से दस सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को चार से पांच सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के पुणे जिले की 21 विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में 15 से 18 सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को दो से तीन सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले की सात विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में एक से दो सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को चार से पांच सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से एक सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीट में से 231 विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को 135 से 140 सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को पचासी से नवासी सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के सांगली जिले की आठ विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को चार से पांच सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को एक से दो सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में जीरो से जीरो सीट जा सकती है। महाराष्ट्र के सतारा जिले की आठ विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में चार से पांच सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीएस को दो से तीन सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले की बारह विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में छह से सात सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को चार से पांच सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के सोलापुर जिले की ग्यारह विधानसभा सीट हैं। महायुति गठबंधन के खाते में पांच से छह सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को चार से पांच सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र के ठाणे जिले की अठारह विधानसभा सीट हैं। महायुति एनडीए गठबंधन के खाते में नौ से बारह सीट जा सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को छह से आठ सीट जीतने को मिल सकती है। निर्दलीय को महज जीरो से जीरो सीटें ही मिलेंगी। महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीट में से 288 विधानसभा सीट का सर्वे आपको बता रहे हैं। महायुति एनडीए गठबंधन को एक सौ उनहत्तर से एक सौ चौहत्तर सीट जीतने को मिल सकती है। महाविकास आघाडी गठबंधन एमवीए को 108 से 113 सीटों में बढ़त मिलती नजर आ रही है। अन्य पार्टियों के खाते में दो से तीन सीट जा सकती है।